हेलो दोस्तों, unique knowledge channel GK hub में आपका welcome. हाँ, बिना लेट किए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हाँ, एक, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? A Chandragupta Maurya, B Samudragupta, C Chandragupta प्रथम, डी हर्षवर्धन। आंस बी समुद्रगुप्त। दो, गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? ए सोना, बी चांदी, सी तांबा, डी लोहा। आंस ए सोना। तीन, वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना है। A barometer, B millimetre, C voltmeter, D decametre. Hide answer. Ans A barometer. चार, अमीबा में कुल कितने शैल कोशिका होते हैं? ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। आंस ए एक। पाँच, नागालैंड भारत का विधिवत राज्य कब बना? ए उन्नीस सौ तिरसठ, बी उन्नीस सौ चौंसठ, सी उन्नीस सौ पैंसठ, डी उन्नीस सौ छियासठ। आंस ए एक नौ छह तीन ई। छः, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? ए राज्यपाल, बी राष्ट्रपति, सी मुख्य न्यायाधीश, डी प्रधानमंत्री। आंस ए राज्यपाल। सात, refrigerator में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? A freon, B oxygen, C carbon, D nitrogen. Ans A freon. आठ, रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा किस एक और देश का राष्ट्रीय गान लिखा? A Bangladesh, B China, C Sri Lanka, D Pakistan. Ans A Bangladesh. नौ, किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? Dot A titanium, B lead, C mercury, D platinum. Ans A titanium. दोस्तों, उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आए होगी और हाँ, आप अपना लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। Thank you all.